किसानों का नाम सियासत बेलगाम। जी हां, राज्यसभा में जो बवाल इस मुद्दे पर कटा है, जो सांसद कई आज kisan andolan की जगह पर गए और इसी के साथ टूल किट जो ग्रेटा थनबर्ग ने गलती से ट्वीट कर दिया था, उस पर कुछ ही देर पहले दिल्ली पुलिस के कमिश्नर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पूरी जानकारी दी है, क्योंकि एफआईआर दर्ज की गई है और जो धाराएं लगाई गई हैं उसमें पांच साल तक की सजा भी हो सकती है। क्या उन्होंने कहा है हम आपको सुनाएंगे, लेकिन जल्दी से रिएक्शन पहले ले लेते हैं। आपके पास हनुमान बेनीवाल साहब आते हुए, देखिए ये आंदोलन का अब इकहत्तरवां दिन हो गया है, फिर से चक्का जाम की तैयारी है, इसकी आड़ में किस तरह से जबरदस्त अ, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके हिंदुस्तान के खिलाफ साजिश रची जा रही है, वो सब कुछ भी सामने आ रहा है। आपको नहीं लगता है वो भी उतना ही महत्वपूर्ण है जितना किसानों का ये आंदोलन, या आप अ, सहमत हैं सांसद अखिलेश जी से? बेनीवाल साहब
जी, ये जो आज जो चर्चा हो रही है डिबेट के अंदर, आप, आपने हमें लाइव में बुलाया तो हमें यही जानकारी दी गई थी कि आपको kisan andolan पे आना है। मैं लोकसभा की कार्रवाई छोड़ के आया हूँ बीच में।
हम्म।
मैं तो इतना ही इसके अंदर कहूँगा कि भारत विरोधी गतिविधियां कोई भी हो चाहे उनके तो हर, हर हिंदुस्तानी उसका विरोध करेगा और जांच भी होनी चाहिए।
हम्म।
लेकिन किसानों का जो आंदोलन देश के अंदर चल रहा है उसे किसी बाहरी ट्वीट की आवश्यकता नहीं, किसी बाहरी ताकत हमें मदद करे, हमें इसकी आवश्यकता नहीं। हम किसान के बेटे हैं, हमारी लड़ाई हम खुद लड़ना जानते हैं।
हम्म।
आज इकहत्तर दिन हो गए, सौ से ज्यादा शहादत दे दी और छब्बीस जनवरी की जो घटना हुई थी, निश्चित रूप से उस घटना के अंदर जो भी असामाजिक तत्व थे उनके खिलाफ हमने निंदा उसी दिन करी थी। और बड़े आंदोलनों के अंदर ऐसी घटनाएं अक्सर हो जाती है, लेकिन किसान डटा हुआ है शांतिपूर्वक तरीके से। और जिस राजस्थान स्टेट से मैं आता हूँ, शाहजहांपुर बॉर्डर के अंदर, और कल हमारी ट्रैक्टर परेड भी कल है और उसके बाद परसों चक्का जाम है। निश्चित रूप से सरकार कितना भी प्रयास कर ले, देश का किसान थकेगा नहीं, रुकेगा नहीं, झुकेगा नहीं। हम प्रधानमंत्री जी से यही अपील करते हैं कि आप किसानों की सुध लें, सुनें।
हम्म।
और देश का किसान, congress भी इसके अंदर राजनीति करे तो congress ने भी कोई किसानों का भला नहीं किया। मैं पहले जो हमारे कई नेतागण थे उनकी बात सुन रहा था, congress अब जो आंसू बहा रही है, अगर congress भी पहले सोचती तो किसानों का बहुत भला कर सकती थी। congress ने भी कोई भला नहीं किया। देश का किसान अच्छी तरह इस बात को जानता है, देश का जवान अच्छी तरह इस बात को जानता है और किसानों की जीत निश्चित होगी, इसमें कोई दो राय नहीं।
हम्म, हम्म।
और हम पार्लियामेंट के अंदर भी जोरदार तरीके से, चाहे राष्ट्रपति का अभिभाषण हो, चाहे बजट हो, और उसके बाद तीन दिन से जो विरोध समूचा विपक्ष कर रहा है, वो हम सब ये चाह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी शुद्ध ले, संवेदनशील बने।
ठीक है।
और आज जब विपक्ष से हमारे कई साथी ghazipur border गए थे सांसद, और उनको किसानों से मिलने नहीं दिया गया और कील लगा के जिस तरह सिक्स लेयर की सुरक्षा बनी, ऐसा लग रहा है जैसे कोई बॉर्डर पे कोई आतंकवादी हमला या कोई नक्सलाइट वैसा होने वाला था।
जी।
तो ये भी सरकार को सोचना चाहिए, अन्नदाता है और अन्नदाताओं का अपमान अगर सरकार जितना करेगी उतना ही सरकार को नुकसान उठाना पड़ेगा।
और kisan andolan में किसान कल और परसों मजबूत तरीके से अपनी ताकत दिखाएंगे, अहिंसात्मक तरीके से, और हिंसा को इस आंदोलन में कोई स्थान नहीं।
ठीक है, ठीक है। हनुमान जी कह रहे हैं कि कल भी ट्रैक्टर रैली और उसके बाद परसों भी चक्का जाम, किसान रुकेगा नहीं, किसान थकेगा नहीं। संबित जी जवाब दीजिए, फिर फौरन आपके पास आ रही हूं भुंडर साहब।
देखिए, बड़े सम्मान के साथ मैं हनुमान जी के एक दो बातों से एग्री नहीं करूंगा। हनुमान जी ने कहा बड़ी बड़ी जब प्रोटेस्ट होते हैं, बड़े बड़े जब इस प्रकार के धरनाएं होती हैं तो उसमें 26 जनवरी जैसे कुछ घटनाएं हो जाती है। मैं इस बात को नहीं मानता। ये 26 जनवरी वाली बात जो है, वो जो हिंसा हुई थी, वो जिस प्रकार का उपद्रव हुआ था, वो कोई छोटा विषय नहीं है। वो एक षड्यंत्र था और षड्यंत्र के अंतर्गत ये पूरी की पूरी घटना हुई थी और हिंदुस्तान के किसी भी बच्चे को ये अच्छा नहीं लगा था कि हिंदुस्तान के लाल किला के साथ, हिंदुस्तान के पताका के साथ, तिरंगे के साथ खिलवाड़ हो। दूसरी बात, आपने कहा कील लगाया गया है, अन्नदाता को मारने की कोशिश है, बॉर्डर पे भी नहीं होता है, ऐसा बहुत लोगों ने कहा। बॉर्डर पे कील इसलिए नहीं लगाया जाता है, केवल एक तार की बाड़ होती है, क्योंकि बॉर्डर में गोली चलाने की इजाजत होती है। बॉर्डर के उस पार से जो लोग आते हैं वो हमारे देश के नहीं होते हैं, उन पे गोली चलती है, उनके उनके लाश को हम बिछा देते हैं। मगर यहां तो यहां तो उपद्रवियों को भी हम नहीं मारना चाहते, हम केवल प्रिवेंटिव मेजर ले रहे हैं, रक्षात्मक कदम उठा रहे हैं। याद रखिए, दिल्ली पुलिस ने किस प्रकार से संयम का प्रदर्शन किया था 26 जनवरी को। इतना कुछ होने के बाद खुद उनकी हाथ कट गई, खुद वो गड्ढे में कूद गए, मगर फिर भी दिल्ली पुलिस ने ऊं कहा न चू कहा। इसलिए, और उस समय आप ही लोगों ने प्रश्न पूछा था कि आखिर दिल्ली पुलिस क्या कर रही थी, क्यों नहीं रोक रही थी 26 जनवरी में। राहुल गांधी ने पूछा था क्यों नहीं रोका उपद्रवियों को। आज रोकने का जो चेष्टा चल रही है, रोकने की कोशिश कर रही है दिल्ली पुलिस, तो हमें तो शाबाशी देनी चाहिए। बिना गोली चलाए, बिना किसी का खून बहाए, यदि कुछ बैरिकेड्स लगाने से अगर हिंसा रुक जाती है तो इससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता है।
हनुमान जी।